नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel JUGAL TECHNICAL में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। साथ ही इस video में हम बात करेंगे जो नए कार्मिक नियुक्त हुए हैं उनको RGHS card बनाना है, यानी कि RGHS में रजिस्ट्रेशन करना है। इसके लिए उनको क्या करना होगा, किस प्रकार अपना जो RGHS card है वो बना सकते हैं, इसकी पूरी प्रक्रिया क्या रहने वाली है मैं आपको इस video में देने वाला हूं। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देखिए। और साथ ही साथियों, जिन साथियों ने अभी तक अपनी जो SSO ID है, यानी कि Citizen SSO ID है, वो अभी तक गवर्नमेंट SSO ID नहीं बनाई है, यानी कि गवर्नमेंट SSO ID में मर्ज नहीं किया है, और किस प्रकार करना है उसकी पूरी प्रोसेस मैंने जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें दी थी। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। आप अपनी SSO ID को आसानी से जो है मर्ज कर सकते हैं, डीएक्टिव कर सकते हैं। इसकी पूरी प्रक्रिया आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूं। तो शुरू करते हैं।
तो देखिए साथियों, आपने जो RGHS registration करना है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सबसे पहले जो आपकी गवर्नमेंट SSO ID आपने जो मर्ज की है या बनाई है, उस SSO ID को आईडी और पासवर्ड डालकर आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपकी SSO है वो इस प्रकार नज़र आती हैं। यहाँ पर आपका जो नेम है वो नज़र आ जाता है, यानी कि आपका जो यूज़र नेम है वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो जो गवर्नमेंट ऐप है और यहाँ पर सिटीजन ऐप है, यहाँ पर गवर्नमेंट ऐप में ही आपको जाना है। गवर्नमेंट ऐप में आप जाते हैं या यहाँ पर आपको रिसेंट ऐप्स नज़र आ जाएगी। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको नज़र आएगा अदर एक्टिव ऐप्स। देखिए इसी अदर एक्टिव ऐप्स पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऐप्स आपको यहाँ पर नज़र आएंगे। यहाँ पर आपको जो राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम है ये वाला लोगो वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर आर वाले साइन अप पर नज़र आ जाएगा, जहाँ पर आर आता है। देखिए इस प्रकार यहाँ पर जो आर वाले ऑप्शन है, यहाँ पर आपको RGHS जो है राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, जो इसका लोगो मैंने आपको ऊपर बताया है, इस लोगो वाला ऑप्शन आपको नज़र आ जाएगा। यानी कि राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम वाले लोगों पर ही आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए तो देखिए जैसे आपने RGHS वाले लोगों पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम इस प्रकार नजर आएगा। यहाँ पर आपको होम का न, जो बटन नजर आएगा, यहाँ पर back to SSO log out का ऑप्शन आपको नजर आएगा। नीचे आप चलेंगे तो यहाँ पर देखिए बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन इस नाम से आपको एक ऑप्शन नजर आएगा। इसी बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए अब आपको रजिस्ट्रेशन ओपन फॉर, यानी कि आपके लिए रजिस्ट्रेशन यहाँ पर ओपन है। ये रजिस्ट्रेशन आप तभी करा पाएंगे जब आपने जो आपकी सैलरी ली है और उसमें RGHS की कटौती करवाई है, तो यहाँ पर आपको जो है RGHS registration में ये परमिशन ग्रांट कर देगा। तो देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ओपन फॉर, यहाँ पर अब आपको नीचे ऑप्शन मिलते हैं एम्प्लॉइज सर्विंग, MLA serving, और देखिए यहाँ पर एआई सर्विंग है या मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो सर्विंग है, यानी कि जो एम्प्लॉई हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं और जो सर्विस कर रहे हैं और उनको rghs में रजिस्ट्रेशन करना है या एमएलए जो भी नए बने हैं और उनको भी रजिस्ट्रेशन करना है तो इसी ऑप्शन के माध्यम से वो कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर एम्प्लॉय सर्विंग एमएलए सर्विंग इस ऑप्शन पर ही आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको काफ़ी सारे नीचे ऑप्शन मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर serving employ, judicial officer, serving MLA, यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर देखिए do you have Jan Aadhaar ID या जन आधार इनरोलमेंट आईडी, तो आपको यहाँ पर अगर आपके पास जन आधार आईडी है या इनरोलमेंट आईडी है तो आपको एस कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको जन आधार आईडी और जन आधार इनरोलमेंट आईडी दोनों ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल है वो यहाँ पर फिल कर देना है। जैसे अब आप यहाँ पर जन आधार आईडी डालते हैं तो देखिए तो देखिए आपको यहाँ पर अपनी जन आधार आईडी डाल देनी है या इनरोलमेंट आईडी अगर आपके पास है दोनों में से तो वो भी आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर नीचे देखेंगे तो for addition deletion of family member के लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा, लेकिन हमें तो यहाँ पर जो नया रजिस्ट्रेशन करना है तो इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे आपने कंटिन्यू पर क्लिक किया तो यहाँ पर जन आधार फैमिली डिटेल्स आपकी नज़र आ जाएगी, क्योंकि आपने जन आधार नंबर फिल किए हैं उससे आपकी डिटेल यहाँ पर फेच कर ली गई है। यहाँ पर देखिए आपकी फैमिली के सभी के फुल नेम नज़र आ जाएंगे, उनसे आपका क्या रिलेशन है वो नज़र आ जाएगा, जेंडर और डीओबी आपकी यहाँ पर नज़र आ जाएगी, यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो भी आपकी नज़र आ जाएगी और मेंबर आईडी भी यहाँ पर नज़र आ जाएगी। यहाँ पर देखेंगे तो आपको पीछे एक ऑप्शन नज़र आता है गवर्नमेंट एम्प्लॉई, यानी कि इनमें से जो आदमी यहाँ पर दिए हुए हैं, यानी कि आपके जन आधार में जो फैमिली है उसमें कौन-कौन जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, यानी कि उसको आपको टिक करना होगा, यानी कि जिसका आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उसका नाम पर आपको टिक कर देना है। मान लीजिए मैं इसी पर यहाँ पर टिक कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर टिक कर लिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इसी कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे आपने कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर नीचे आपको please select the category of employee and provide employee ID, यानी कि यहाँ पर आपका नाम नज़र आ जाएगा। यहाँ पर कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर कैटेगरी में आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कैटेगरी में देखिए एमएलए का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि जो भी नए एमएलए बने हैं और rghs का लाभ लेना चाहते हैं उसको एमएलए वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करके यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना होगा। सर्विंग एम्प्लॉय की बात करें तो देखिए यहाँ पर पेरर टू एक एक दो हज़ार चार, यानी कि एक एक दो हज़ार चार के पहले के अगर कर्मचारी हैं उनकी तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन है, और जो एक एक दो हज़ार चार के बाद कर्मचारी बने हैं उनको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि जो वर्तमान में कार्मिक सेवा में हैं और एक एक दो हज़ार चार के बाद लगे हैं उनको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो देखिए जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एम्प्लॉय आईडी, जो आपकी एम्प्लॉय आईडी बन चुकी है, एम्प्लॉय आईडी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। यहाँ पर देखिए राज ई आर पी I D है या N I C unique I D है या यूनिक नंबर है, तो आपको यहाँ पर अपनी एम्प्लॉय आईडी जो आपकी बन चुकी है, आप कर्मचारी हैं तो उस एम्प्लॉय आईडी को आपको यहाँ पर फिल करना होगा।
तो देखिए मैंने यहाँ पर एम्प्लॉय आईडी फिल कर दी है। एम्प्लॉय आईडी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन नज़र आता है। इसी वेरीफाई वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे आपने वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक किया तो नीचे आपको चलना है। यहाँ पर देखिए define family with respect to selected government employee, यानी कि यहाँ पर आपको ये जानकारी नज़र आती है। अब यहाँ पर देखिए आपकी फैमिली की डिटेल नज़र आ जाती है, जो आपके जनाधार में ऐड है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर फैमिली डिटेल आपको नज़र आएगी। यहाँ पर ऊपर ही ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर कर्मचारी का डिटेल होगी और यहाँ पर नीचे उनकी फैमिली की डिटेल होगी। यहाँ पर देखेंगे तो फैमिली से उनका क्या रिलेशन है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि देखिए मदर है या फादर है, मान लीजिए मदर है तो मैं मदर पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये दूसरा जो कैंडिडेट है यहाँ पर क्या है तो वो भी आप देख सकते हैं। अगर फादर है तो फादर आप सेलेक्ट कर लें, या जो भी ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं। देखिए स्पोइज है यानी कि पति पत्नी है, फादर है, सन है और फादर ऑफ स्पोइस है, यानी कि ये ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो इस प्रकार आपको सेलेक्ट कर लेना है। मदर वाले में बात चलते हैं तो मदर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, डॉटर का मिल जाता है। तो जिस जो नाम होगा फीमेल के अकॉर्डिंग होगा और मेल है तो मेल के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पर जो भी स्थिति है वो यहाँ पर आ जाती हैं। इसके बाद देखिए अगर आपका भाई है तो भाई का ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, तो इस प्रकार इसको आप छोड़ सकते हैं। भाई आप यहाँ पर सेलेक्ट नहीं कर सकते, यानी कि उसको RGHS में आप ऐड नहीं कर सकते। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो उनकी स्पेशल एबल्ड यानी कि कुछ है तो वो देखिए आप यहाँ पर एस नो जो भी कर सकते हैं इस प्रकार। इसके बाद आपको पीछे चलना है तो पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पर जो मेरिट मैरिटल स्टेटस है वो भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। देखिए जो भी है, जैसे मान लीजिए मैरिड है अनमेरिड है, वो यहाँ पर आप उसको आसानी से जो है सेव कर सकते हैं। इनकम की बात करें तो इनकम भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। देखिए यहाँ पर ग्रेटर देन सिक्स सिक्स हंड्रेड है मंथली इनकम है ये, अगर छः हज़ार से ज़्यादा है तो ये ऑप्शन है, और अगर नील या लेस देन इक्वल टू छः छः हज़ार से कम है तो उसको ये लिए ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना होगा। तो दोनों जो भी स्थिति है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। जैसे कि मदर है और अगर उनकी जो सैलरी है वो नहीं है तो नील कर दे आप। अगर फादर है और उनकी सैलरी छः हज़ार से ज़्यादा है मंथली तो आप उसको जो है एस कर दें। देखिए ऑप्शन दोनों यहाँ पर नज़र आ जाएंगे आपको। इस प्रकार आप यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्लड ग्रुप की बात करें तो ब्लड ग्रुप भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा सभी के देख के, अगर नहीं है तो आप उसको छोड़ सकते हैं या अन्य कोई ऑप्शन वो हो तो आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर देखेंगे तो इस प्रकार यहाँ पर सभी ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। डेट ऑफ सुपरएनुएशन यानी कि आपकी पेंशन डेट क्या है तो वो भी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी, तो पेंशन डेट भी आप यहाँ पर फिल कर दें।
तो देखिए यहाँ पर पेंशन डेट भी आपको सेलेक्ट करनी होगी, तो पेंशन डेट आप आसानी से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि ईयर है तो ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन सारे दे रखे हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर देखिए उनसठ में रिटायर होऊंगा तो उनसठ में सेलेक्ट कर लेता हूँ। महीना यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लें, जिस जो भी महीना है आपका। देखिए महीना मैंने सेलेक्ट कर लिया है और कौन सी तारीख यानी कि लास्ट डेट आप रिटायर होंगे तो लास्ट डेट जो भी है वो करके और सेट करते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर आपकी डेट ऑफ सुपरनाउंसेशन आ जाएगा। अब यहाँ पर जैसे आप कंटिन्यू पे करेंगे तो सभी ऑप्शन आपके फिल होना जरूरी है। जैसे आपने कंटिन्यू पे क्लिक किया तो नीचे देखिए, नीचे आपके वो सारे ऑप्शन आ जाते हैं। देखिए जो RGHS card family है उसके सारे ऑप्शन आ चुके हैं। Eligible member of RGHS category nine, यानी कि RGHS कैटेगरी नाइन में वही एलिजिबल member हैं जिसमें माता पिता हैं, दो बच्चे हैं, अगर आपके वो भी पच्चीस साल से कम हैं तो वही एलिजिबल होंगे। तो माता पिता, आप खुद और आपकी पत्नी और आपके दो बच्चे जो पच्चीस साल से कम हो वही आप इसमें ऐड कर सकते हैं। भाई बहन को आप इसमें ऐड नहीं कर सकते। तो इस प्रकार ये जो eligible member of RGHS category nine है उसमें जाकर आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से इसमें एलिजिबल हैं, उसकी जानकारी भी आप ले सकते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर जो भी फैमिली member हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे और उनका रिलेशन भी आप अच्छे से एक बार चेक कर लें कि जो आपके यहाँ पर रिलेशन है वो बिल्कुल सही हैं। इसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है, है टिक बॉक्स का, यहाँ पर टिक बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है। इसमें देखिए I consent to use my another ID and declare that the above information submitted is true to the best of my knowledge, यानी कि मेरी जानकारी के अकॉर्डिंग ये सारी जानकारी बिल्कुल सही है और आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो क्या आप सबमिट करना चाहते हैं, आप यस कर दें क्योंकि आपकी जानकारी बिल्कुल सही है। You have successfully register, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। इसके बाद देखिए आपने जैसे क्लोज कर दिया, अब यहाँ पर आपको फिर से RGHS वाले ऑप्शन पर ही ये ले आता है। यहाँ पर अब आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। देखिए बेनिफिशरी मॉड्यूल है, ओपीडी प्रिस्क्रिप्शन अपलोड है, यहाँ पर ग्रीवेंस मॉड्यूल है और रिप्लेसमेंट है। तो यहाँ पर सबकी जानकारी मैंने पहले ही वीडियो बना रखे हैं, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर पूरी जानकारी RGHS से रिलेटेड ले सकते हैं। अब साथियों आपको कार्ड download करना है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर बेनिफिशरी मॉड्यूल पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर देखिए एडिट सर्विंग एम्प्लॉय डिटेल्स, यानी कि अगर आपको ऐड डिलीट और भी करने हैं member तो यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। आपको RGHS card download करना है वो यहाँ पर कर सकते हैं। आपको कार्ड लिमिट ट्रैकर यानी कि कार्ड की लिमिट की जांच करनी है तो यहाँ से कर सकते हैं। और आपकी अपडेट डिटेल पर जन आधार के अकॉर्डिंग आप यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं। अब साथियों जो कार्ड download करना है आपको download RGHS card e card पर जाकर आप आसानी से कर सकते हैं। कार्ड लिमिट वगैरह की जानकारी यानी कि इनके पिछले वीडियो मैंने बना रखे हैं, आप उनको जाकर भी देख सकते हैं, उनमें सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। RGHS card आप download करना चाहते हैं तो इसी ऑप्शन पर आप क्लिक कर दें। तो देखिए साथियों आपका यहाँ पर RGHS ई कार्ड बन के आ चुका है। यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आ जाएगी। देखिए अभी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड नहीं हुए हैं, फ़ोटो अपलोड होने में थोड़ा समय लगता है क्योंकि आपके यहाँ जो जनाधार कार्ड हैं उसमें जो आपके फ़ोटो हैं वो यहाँ पर अपडेट हो जाएंगे। तो आप इसकी चिंता न करें कि आपके यहाँ पर फ़ोटो नहीं आए हैं। फ़ोटो में यहाँ पर एक दो चार दिन का समय लग सकता है, तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। एक दो दिन बाद आप चेक करें, आपके फ़ोटो यहाँ पर आ जाएंगे। आपकी पूरी फैमिली की जो भी डिटेल है वो यहाँ पर नज़र आ जाएगी। देखिए फैमिली के जितने भी member हैं उनकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगी। देखिए इस प्रकार उनको जा, पूरी जानकारी भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार आपकी पूरी फैमिली की डिटेल भी आपको कार्ड में नज़र आ जाएगी। यहाँ पर नीचे चलेंगे तो आप कार्ड भी प्रिंट कर सकते हैं। देखिए प्रिंट ई कार्ड, यानी कि ये जो कार्ड है इसको आप प्रिंट कर सकते हैं। आप चाहे तो कलर में इसको प्रिंट करवा लें या आप चाहे तो पीवीसी कार्ड में भी इसको प्रिंट करवा सकते हैं। काफ़ी सारी तरीके से आप इसको जो है download कर सकते हैं, या जब भी आपको आवश्यकता है तो यहाँ से कार्ड आसानी से आप download कर सकते हैं। तो ये थी साथियों यहाँ पर जो नए कार्मिक हैं या नए एमएलए हैं या जो भी नए हैं उनको किस प्रकार रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रोसेस ऑनलाइन मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप देने का प्रयास किया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो शेयर अवश्य करें, लाइक अवश्य करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूं। धन्यवाद साथियों, फिर मिलते हैं नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।